So how to avoid this exchange rate fluctuations, उसके लिए सबसे सबसे प्राइमरी जो टूल यूज़ होता रहा that was hedging. So hedging का आइडिया यही था कि जो डिफरेंस आ रहा था नॉर्मली इंपोर्टर और एक्सपोर्टर के केस के अंदर, कि जब वो डील होती थी और फॉरवर्ड रेट जब थ्री मंथ्स पेमेंट ड्यूरेशन आता था तो आपके पास जो डिफरेंस होता था वो काफ़ी ज़्यादा हर्ट करता था, या जिसे आप कह सकते हैं फ्लक्चुएशंस की वजह से आपके पास इंपोर्टर और एक्सपोर्टर को ना सिर्फ अपने बिज़नेस की तरफ या प्रोडक्शन की तरफ ज़्यादा देखना पड़ता था, इंस्टेड ऑफ that उनके बहुत ज़्यादा जो एनर्जीज़ थी या बहुत ज़्यादा uncertainties related to exchange rate वो भी फेस करनी पड़ती थी और उसको भी कंसिडरेशन में लाना पड़ रहा था। तो उसके केस के अंदर, इस केस के अंदर वहाँ यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट यूज़ हुआ हेजिंग का। उसको थोड़ा सा देखते हैं कि किस तरीके से थ्रू हेजिंग इस रिस्क को मिनिमाइज़ करने की कोशिश की गई। इसके अंदर हम एक एग्जांपल लेते हैं once again of an importer जो हम यूएसए का रेजिडेंट है। वो क्या करता है, उसने यूरोप से चीज़ मंगवानी है अल्टीमेटली और उसको पेमेंट करनी है। तो उस केस के अंदर आ, उसने आ, क्या करना है कि जिसके थ्रू उस जो हम लोगों ने लास्ट मॉड्यूल के अंदर एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशंस के जो इफ़ेक्ट्स हैं उसको मिनिमाइज़ कर सके। इन that case वो बोरो करता है one hundred one hundred thousand euros या वन लाख यूरोस, क्योंकि उसने पेमेंट करनी है यूरो के अंदर। वो प्रेजेंटली बोरो करता है हंड्रेड थाउजेंड के यूरोस और उसको डिपॉजिट करवाता है इन अ बैंक। अब ये हम अज्यूम करते हैं जो अभी उसने बोरो किए हैं हंड्रेड थाउजेंड यूरोस, वो current spot rate is one dollar to one euro, और इस केस के अंदर वो उसने वन टू वन या सपोज वन हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स दिए और वन हंड्रेड थाउजेंड यूरो ले लिए और उसको बैंक में डिपॉजिट करवा दिया। अब इसका एक फ़ायदा तो ये है कि जब उसने बैंक में पैसे या यूरो डिपॉजिट करवाए तो उसके रिटर्न में उसको कुछ ना कुछ इंटरेस्ट पेमेंट मिलेगी, और वहाँ पे एक इंटरेस्ट पेमेंट उसको भी करनी है वंस अगेन, क्योंकि उसने अभी से जो थ्री मंथ्स बाद पेमेंट है उसके लिए हंड्रेड थाउजेंड जो डॉलर्स या पाउंड जिसे हम यूरो कह रहे हैं वो बोरो किए हैं, तो उसके ऊपर उसको कोई ना कोई इंटरेस्ट देना पड़ेगा। और वंस अगेन जब वो हंड्रेड थाउजेंड जो हैं यूरो बैंक में जमा करवाएगा तो उसके अगेंस्ट उसमें कुछ ना कुछ इंटरेस्ट मिलेगा उसको। अब इस फॉर्म के अंदर क्या होगा कि उसका रिस्क थोड़ा सा अवॉइड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस पॉइंट इन टाइम के अंदर उसने अगर सपोज़ हंड्रेड थाउजेंड जो है वो यूरो अभी से किए होते हैं एंड then फिर फॉरवर्ड रेट पे देखते हैं तो वहाँ पे हो सकता था फॉरवर्ड रेट के ऊपर फ्लक्चुएशंस होती, वो सपोज़ फॉरवर्ड प्रीमियम होता या फॉरवर्ड डिस्काउंट होता जो हम आइडियाज़ डिस्कस करके आए हुए हैं, उस केस के लिए वहाँ पे आपके पास फॉरवर्ड परचेज पॉसिबल नहीं है, उस चीज़ का वेट वो कर नहीं सकता। तो इस केस के अंदर फिर आइडियली तो यही बनता है कि आपके पास जो पेमेंट्स हैं वो अभी आ, ना की जाएं, बल्कि इसको स्पॉट रेट के ऊपर ना लेके जाया जाए, बल्कि इसको फॉरवर्ड रेट पे लेके जाया जाए। रिमेंबर that कि हम लोगों ने स्पॉट रेट डीलिंग्स के अंदर यही डिसएडवांटेज पड़ा था जो अभी हेजिंग के केस के अंदर भी एक इम्पोर्टर को फेस करना पड़ रहा है, क्योंकि अभी उसको सारे प्लान्स बनाने पड़ रहे हैं फॉर the payment जो उसने तीन माह के बाद करनी है। फॉर that reason उसको अभी बोरो करना पड़ रहे हैं पैसे बैंक से, उसके अगेंस्ट उसको इंटरेस्ट रेट देना पड़ रहा है एट वन हैंड, और दूसरे हाथ पे वही जो उसकी बोरिंग है उसको वो डिपॉजिट करवा रहा है बैंक के अंदर टू कवर द रिस्क. अब वहाँ से वो इंटरेस्ट रेट गेन कर रहा है थ्री मंथ्स के लिए, तो उसको हेजिंग की कॉस्ट क्या पड़ी? हेजिंग की कॉस्ट फिर ये पड़ी कि जो डिफरेंस होगा, जो यहाँ पे देखें डिफरेंस होगा between interest rate the importer has to pay, जो उसने बोरो किया है बैंक से, उसको जो इंटरेस्ट रेट देना पड़ रहा है, माइनस हम ये करेंगे जो उसको इंटरेस्ट रेट बैंक की तरफ से मिल रहा है जहाँ पे उसने ये अपने हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स जमा करवाए हैं। तो इसका जो पॉजिटिव डिफरेंस होगा that will be cost of avoiding foreign exchange fluctuations. और अल्टीमेटली फिर बेनिफिशियल यही होगा वंस अगेन कि अभी कोई ऐसी ट्रांजैक्शन की जाए जहाँ पे उसको अपने फंड्स टाई अप ना करने पड़े। रिमेंबर इस केस के अंदर उसने अपने फंड्स टाई अप किए हैं by borrowing from one bank by depositing to another bank, वहाँ पे उसके हंड्रेड थाउजेंड जो यूरो हैं वो टाई अप हो गए हैं। तो आइडियली यही केस होना चाहिए कि उसको स्पॉट रेट के अंदर जो है वो नहीं डीलिंग्स करनी चाहिए। For that is for that case हम नेक्स्ट मॉड्यूल के अंदर डिस्कस करेंगे कि किस वे में हेजिंग जो है वो बेनिफिशियल हो सकती है, या किस वे में हेजिंग जो है फॉरेन एक्सचेंज फ्लक्चुएशन के जो रिस्क हैं उससे आपको एज ए इन्वेस्टर फ़ायदा दे सकती है।